नमस्कार दोस्तों, Garlic Zone में आपका बहुत स्वागत है तो दोस्तों पिछली वीडियो में हमने चेक किया था कि आप कंडैसर माइकरोफोन को अपनी मुबािलइ से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं लेकिन जो हम अपने कंडैसर माइकरोफोन को मुबाइल से कनेक्ट करते हैं का यूज कर सकते हैं उसको पावर देने के लिए या फिर आप एक साउंड कार्ड का यूज कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप फैंटम पावर सप्लाई के थ्रू अपने कंडेंसर माइक्रोफोन को कनेक्ट करके अपने मुबाइल फोन में कैसे कर सकते हैं रिकॉर्डिंग तो चलिए सिदा वीडियो चुरू करते हैं तो दोस्तों पिछली वीडियो में जो हमने अपना हेडन का एक्षवाई 800 मॉडल जो कंडेंसर माइक्रोफोन है वो यूज किया था और वो डेरेक्ली फोन में लगा था लेकिन आपने देखा होगा कि जो साउंड वेफ्स थी वो इतनी बड़ी नहीं आ रही थी उसका रिजन सबसे बड़ा यह था कि जो साउंड वेफ्स थी वो इसलिए नहीं आ पारी थी क्योंकि कंडेंसर माइक्रोफोन को खुद को पावर की नीड होती है तो इस वीडियो में हम यूज करने जा रहे हैं हेडन कंपनी का ही यह फैंटम पावर सप्लाई आप चाहें तो यह फैंटम पावर सप्लाई किसी भी कंपनी की ले सकते हैं मैंने हेडन की इसलिए क्योंकि हेडन का माइक यूज कर रहा हूं है आप चाहें तो साउंड कार्ट भ यह हमारी Phantom Power Supply और यह इसकी केबल है तो हम देखते हैं कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है और कैसे यूज़ करना है तो सबसे पहले तो हमारा जो सबसे पहले तो देखते हैं कि हमें कौन सी वायर कहां पर कैसे लगानी है यह जो फैंटम पावर सप्लाई इसको पावर देने के लिए आप कोई भी जो आपका फोन का चार्जर होता है वो यूज़ कर सकते हो और फोन के चार्जर में आप इसको चकनेक्त कर सकते हो जो केवल है इसको प्रिंटर केवल भी पूलते हैं बहुत ऊजी ली मार्केट में अविलेबल हो इसको यूज़ कर सकते हो तो उसका फोले पूर खोलते है अजय को चार्जर का जो प्लग है वो मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है तो मैं अभी अपना लाप्टॉप जो है उसके तुरूँ इसको कनेक्ट कर रहा हूं अपने लाप्टॉप जो है वो अन कर देता हूं और अपने लाप्टॉप के यूएस्बी जैट में यह लगा देता हूं मेरे लाप्टॉप का काम हो गया इसको साइड में रखते हूं हम आ जाते हैं अपने बॉक्स पर तो यह जो जैक है यहां पर हमें केवल लगानी है किसी भी अपने चार्जर के जैक में डालके या फिर आप चाहें तो अपने लाप्टॉप के यूएस्बी पोर्ट में डाल सकते इसको और यह जो दूसरा इसका जो दूसरी साइट जो है यह हम लगेंगे हेडन की फैंटम पाउर सप्लाइए यह जो टक की आवाज है इसका मतलब य है यह देखिए पावर ओन हो गई है यह हो गया हमारा कनेक्ट अब इसके साथ जो वायर आई है इसको खोलते हैं जो यह हैं सबसे पहले लगाएंगे अपने इडर के मायक्रोफोण में इसका एक जो पोर्ट आवरे और आप है फीमेल जो फीमेल पोट ए है वह लगाएंगे अपने मायक्रोफोण में कि यह हमने अपनी माइक्रोफॉन में लगा दिया और जो इसका मेल पॉर्ट है वह हम लगाएंगे इंपुट में यह इसका इंपुट मॉड है और इसमें यह हम लगा दिया इसको आपको यहां से प्रेस करके डालना है और यहीं से प्रेस करके इसको निकालना भी है तो यह लग गया है आखरी वायर हमारी रहती है देखिए और इसके थुरू हमें आउटपुट मिलेगा तो इंपुट वायर जो है OUTPUT वाले jack में जाएगी और OUTPUT वाले jack में जो है, OUTPUT वाली wire जाएगी Output वाली wire हमारी hieri जो हमारे Hayden के microphone में available है और ये हम लगा दोते हैं इसमें ये हमने सारी wire लगा दिया और यह रहा आउटपुट वायर के सामने 3.5 mm jack इसमें अगेन हम यह कनेक्टर लगाएंगे यह कनेक्टर के विना यह नहीं चलेगा आपको यह जो है अपनी लोकल मार्केट में पजास आट रुबे का या ओनलाइन 200 रुबे करीब का मिल जाएगा यह और सेम कनेक्टर है जो 3.5 mm jack का है जो हेड़फोन और माइक्रोफोन को अलग करता है आपको कोई भी एक ऐसा कनेक्टर चाहिए होगा लिंक जो होगा इसका आप मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो हम इसमें जो माइक्रोफोन वाले टाइब है उसमें अपन एंड में अपने फोन से इसको कनेक्ट कर देते हैं चलिए इस सारा काम हो गया है अब मैं अपना जो माइक्रोफोन है उसको अपने शॉक माउंट में कनेक्ट कर देता हूं दोस्तों यह टिप मैंने पहले भी दीती आपको दुबारा देता हूं जो आप कोई भी माइक्रोफोन खरीबते हैं उसका जो लोगो होता है वो आप देख लीजिए कि कहां पर है क्योंकि जो लोगो होता है उसके सामने आप मूह रखके जब आप रिकॉर्ड करते हैं तो आपको मिलता है तो यहां के सामने सामने फेस रखके आप कि जब से अपने फोन में जो रिकॉर्ड अब चालो गरते हैं तो दोस्तों हमने इसको कनेक्ट कर दिया है और आप देख पा रहे होंगे जो सांद वेप से बड़ी बड़ी यह इतनी बड़ी इसलिए आ रहे है क्य और अब इसमें इनफ पावर जा पा रही है कि ये रिकॉर्डिंग जो है अच्छे से कर पाए और अब आप जो है नॉर्मली चाहें तो रिकॉर्ड का सबते हैं आप देख पाने की sound waves जो है अभी काफी बड़े बड़े हैं जबकि मैं microphone से काफी दूर होगी चलिए दोस्तों आप ट्राइ कर सकते हैं इसको और अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए हो कोई भी suggestion चाहिए हो या कोई भी problem आप face कर पा रहे हो तो आप मुझे बता दीजेग या मैं उसका solution देने के आपको पूरी-पूरी कौशिश करें आपको कैसे लगी आपको ये video नीचे मुझे comment section में बिल्कुल बताइएगा या आपको कोई भी doubt हो या आप कुछ भी मुझसे पूटना चाहते हो तो वो भी आप नीचे comment करके मुझसे पूट सकते हैं और यह र इसका link जोगा इस अब का link जोगा मैं नीचे description में डाल दूगा आप चाहिए तो purchase कर सकते हैं और कुछ भी पूछना हो आप नीचे comment करके बता सकते हैं आज के लिए आज के लिए